हम लोगों के पास प्राकिर्तिक चिकित्सा में सभी रोगों का नितान उपलब है पर एंदु जानकारी के अभाव में हम लोग ऐसी चिकित्सा को ना समझ पाते हैं ना ठीक प्रकार से अपना पाते हैं तो जरूरी है जो प्राकिर्तिक चिकित्सा के जो साधन है जिसमें बिन दवाई के भी चिकित्सा असानी से की जा सकती है और इस सारी पंधितियों को समझने के जरूवत है और इन सारे चीजों पर और हम लोग को विचार करने के जरूवत है कि किस प्रकार से हम लोग प्राकृतिक चिकित्सा के माध्यम से और प्राकृतिक चिकित्सा में भी बहुत सारी ऐसी पंदेतीं हैं जिनको अपनोँ आजा सकता है और जिनके जो है विस्य सग्य अलग-अलग सहरों में उपलब्ध है और जिन से जानकारी प्राप करके हर एक प्रकार की बीमारी का इलाज सफलता पुर्वं किया जा सकता है, इसमें कॉस्ट भी जो है कम आएगा, जो लागत है कम आएगी, समय भी कम लगेगा, और तमाम तरह की जो टेस्ट वगरा करवाने पड़ते हैं, उनसे भी मुक्ति मिलेगी, और जो लंबी चौड़ी जो हम लोग फीस देते हैं, उससे भी मुक्ति मिल पाएगी, जो रूरी इन चीजों को हम लोग समझे, इस पे विचार करें, और सोचे कि कैसे, किस प्रकार से प्रकृति में जो मौझूद चिकित्सा के आयाम हैं, जो प्रकृति में जो तत्व मौझूद है, जिनसे हमारी जो सब भी प्रकार के जो बिमारियां हैं, उनका इलाज किया जा सकते ऐसी चीजों को समझें ऐसी चीजों पर अपनाएं ऐसी चीजों पर विशार करें और ऐसे विशुस्षज्ड्यों कि हम लोग कॉंटक्ट में रहें जिससे की हम लोग जो है इस तरह की जो प्राकिर्थिक चिकित्सा होती है इसका लाब उठा पाएं और जादा से जादा लोग जो हैं इसका लाव उठा पाएं प्राकिर्थिक चिकित्सा में हर एक प्रकार की जो बिमारी है उसका निदान संभव है